Bollywood फिल्मों में बहुत से ऐसे एक्टर्स रहे हैं जिनका फिल्मों में बहुत लंबा रोल ना होने के बाद भी अपनी अनोखी एक्टिंग के कारण वो हमेशा नोट किए जाते रहे हैं। आम पब्लिक की बात करें तो फिल्मों में ज़्यादा रुचि रखने वाले लोग तो इन एक्टर्स के बारे में जानकारी रखते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे दर्शक होते हैं जो इन जैसे एक्टर्स को कई दफ़ा फिल्मों में देखने के बाद उनकी एक्टिंग को पसंद करने के बावजूद उनका नाम तक नहीं जानते। आज हम फिल्मी दुनिया के एक ऐसे एक्टर की बात करेंगे जिन्हें आपने Hindi फिल्मों में किसी रईस बाप का किरदार निभाते देखा होगा। इनके चेहरे से हर कोई परिचित होगा, मे बी बहुत से लोग इनका नाम भी जानते हों, लेकिन इससे ज्यादा शायद उनके बारे में उन्हें ना पता हो। लेकिन आज इस दिग्गज एक्टर के बारे में हम चर्चा करेंगे। दिग्गज इसलिए कि ये ना केवल Hindi सिनेमा में अपनी प्रतिभा दिखा चुके हैं, बल्कि Hollywood से लेकर ढेरों इंटरनेशनल अवार्ड भी पा चुके हैं। हम बात कर रहे हैं बेमिसाल काबिल एक्टर Saeed Jaffrey की। Welcome to Palat tera dhayn kidhar hai। फिल्मों में अक्सर अपनी बेटी और उसके प्रेमी के बीच दीवार बने पिता के किरदार में इन्हें आपने कई बार देखा होगा, फिर चाहे वो तब्बू की प्रेम फिल्म हो या माधुरी दीक्षित की दिल। छोटे से छोटे और बड़े से बड़े किरदार में जान डाल देने वाले Saeed Jaffrey का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। Bollywood में इनकी जो पहली फिल्म थी उसका नाम था शतरंज के खिलाड़ी। ये एक आर्ट फिल्म थी जिसमें उनके अलावा संजीव कुमार और अमजद खान जैसे एक्टर्स ने भी काम किया था। इस फिल्म में उनके काम की काफी सराहना हुई थी। इसके बाद तो उनका फिल्मों का सिलसिला शुरू हो गया। फिल्म चश्मे बद्दूर में अपने छोटे लेकिन बेहद इंपॉर्टेंट रोल से उन्होंने ये साबित कर दिया कि उनका कॉमेडी रोल्स में भी जवाब नहीं है। लेकिन इनका असली जलवा तो था Hollywood में।
अबे जल्दी में तो मैं हूँ, चार महीने से इंतजार कर रहा हूँ तेरा, निकाल पैसे।
उन्होंने कई ब्रिटिश और अमेरिकन एक्टर्स के साथ सफल फिल्मों में काम किया है। फिल्मों में अक्सर रईस बिजनेसमैन का रोल करने वाले Saeed Jaffrey ऐसे पहले एशियन एक्टर हैं जिन्हें honorary commander of British empire से नवाजा गया था। Bollywood एक्टर्स का एक सपना होता है कि वो Hollywood फिल्मों में भी काम करें, लेकिन Saeed Jaffrey एक ऐसे Bollywood एक्टर थे जो Bollywood में अपनी शुरुआत करने से पहले Hollywood में अपना परचम ऑलरेडी लहरा चुके थे। 1975 में release Hollywood film the man who would be king में काम कर चुके थे। इतना ही नहीं, फिल्मों में आने से पहले यानी 1951 से लेकर 1956 तक वो ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर भी रहे हैं। लेकिन अगर उन्हें सबसे ज्यादा प्रसिद्धि किसी से मिली है तो वो थी यूके का फेमस टीवी शो गैंगस्टर, जिसके कारण उन्हें पूरी दुनिया में सम्मान मिला।
1977 में उनकी आई पहली Bollywood फ़िल्म से पहले वो Stalked the Guru, the Horseman, the Welby Conspiracy और the Man Who Would Be King जैसी Hollywood फ़िल्में कर चुके थे। और जब उन्होंने Bollywood फ़िल्में करनी शुरू की तब भी उनका जलवा कम नहीं हुआ। चश्मे बद्दूर, गांधी, मासूम और मंडी जैसी फ़िल्मों में बेहतरीन अभिनय कर उन्होंने Bollywood में भी खुद को स्थापित कर दिया। एक बड़े बिजनेसमैन का किरदार उन पर काफी सूट करता था। महँगे कपड़ों में लिपटे भारी भरकम डायलॉग डिलीवरी उनकी एक्टिंग में अमीरी को छलकाती थी। शायद इसी वजह से उन्हें इस तरह के रोल्स Hindi फ़िल्मों में ज्यादा मिले। ऐसी कुछ फ़िल्में थी खुदगर्ज, जहाँ वो जितेंद्र के पिता बने थे, दिल, किशन कन्हैया, अफसाना प्यार का, सूर्यवंशी, आशिक आवारा, राजा की आएगी बारात, ऐसी तमाम फ़िल्में थी जहाँ उनका किरदार मिलता जुलता रहा। बावजूद अपने उन्हीं किरदारों में वो कुछ ना कुछ नया लेकर जरूर आते थे।
इससे पहले आपको देखा नहीं है, आप नए हैं शहर में।
उन्होंने अपने करियर की शुरुआत में एक थिएटर कंपनी शुरू की थी जिसका नाम था यूनिटी थिएटर। ये थिएटर दिल्ली में स्थित थी। उनके थिएटर में टेनिस विलियम, क्रिस्टोफर फ्रे और शेक्सपियर जैसे कृतियों पर काम किया जाता था।
मिनटों के काम में घंटों लगा रहे हो, यही तो खराबी आजकल के लड़कों की कि काम में मन ही नहीं लगता।
Saeed Jaffrey एक ऐसा नाम था जो केवल Bollywood में कैरेक्टर रोल्स करने वाले एक्टर नहीं थे, बल्कि उन्होंने सीन कॉनरी, माइकल कैनी और Pirce Brosnan जैसे Hollywood एक्टर्स के साथ काम कर चुके थे। ये इकलौते ऐसे भारतीय एक्टर थे जो शेक्सपियर के नाटकों का मंचन करने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में टूर पर गए थे। इतना ही नहीं, Saeed Jaffrey ऐसे पहले एशियन एक्टर हैं जिन्होंने दोनों यानी ब्रिटिश और कैनेडियन एकेडमी अवार्ड के लिए नामांकित किया गया था। ये सिलसिला यहीं खत्म नहीं होता। वो इकलौते ऐसे एक्टर हैं जिन्हें ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर यानी ओबीआई ड्रामा अवार्ड दिया गया था। सिनेमा में काम करने के अलावा ऑल इंडिया रेडियो में डायरेक्टर रहे हैं, जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। लेकिन इसके अलावा उन्होंने भारतीय सरकार के पर्यटन विभाग के पब्लिसिटी और एडवर्टाइजिंग डायरेक्टर के तौर पर भी अपनी सेवाएँ दे चुके हैं। Saeed Jaffrey की Hindi के अलावा उर्दू और अंग्रेजी भाषा पर भी जबरदस्त कमांड थी।
No one would control it. No one.
उन्होंने बीबीसी की वर्ल्ड सर्विस के लिए बहुत सी Hindi, उर्दू और अंग्रेजी स्क्रिप्ट्स लिखी थी। 1977 में बीबीसी ने वर्ल्ड सर्विस सीरीज बनाई थी जिसमें 86 कैरेक्टर्स थे और इन सब के लिए अकेले Saeed Jaffrey ने अपनी आवाज दी थी।
या वो Papa. Sonia's papa.
इनकी उपलब्धियां यहीं खत्म नहीं होती। उन्हें BBC radio four play the pump के लिए प्रिक्स इटालिया का अवार्ड दिया गया था। इसमें उन्होंने किरदारों के लिए सर माइकल रेडग्रेव के साथ अपनी आवाज दी थी। इतने सब के बाद भी ऐसा प्रतीत होता है कि देश की आम जनता के बीच वो इतने पॉपुलर नहीं हो पाए जिसके वो हकदार थे। शायद इसका कारण ये था कि भारतीय जनता अपने Bollywood तक ही सीमित रह जाती है। यहाँ कौन कैसा परफॉर्म कर रहा है, कितना बड़ा रोल कर रहा है, उसी से उसकी प्रतिभा को आंका जाता है। लेकिन Saeed Jaffrey इन सब से काफी आगे थे। उन्होंने दो शादियां की थी। अपनी आखिरी दिनों में वो अपनी पहली पत्नी को बहुत याद करते थे और उसके लिए खुद को गुनहगार मानते थे। 1965 में उन्होंने अपनी पहली पत्नी से तलाक ले लिया था। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया था कि मैं उन्हें वो आज़ादी नहीं दे पाया जिसकी वो हकदार थी। तलाक के बाद उनकी पत्नी ने दूसरी शादी की और उनके नए हस्बैंड ने उनका काफ़ी मनोबल बढ़ाया और धीरे-धीरे वो एक मशहूर शेफ बनी।
There were some tricky moments. John Huston turned around and he said, uh, what's the word for F?
Saeed Jaffrey ने अपनी कला के माध्यम से न केवल Bollywood में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई बल्कि Hollywood तक अपना परचम लहराया। रोल छोटा हो या बड़ा, उन्होंने अपने हर रोल को शिद्दत से निभाया। यही कारण है कि आज के वक्त में भी अगर उनके काम को देखें तो वो ऑड या 20-25 साल पुरानी एक्टिंग नहीं लगती। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि ये भी एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा। अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। That's all for today friends. Please like, comment, share and subscribe the channel if you like the video. Like me on Facebook, links are in the description. Be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।